Hello students and जय हिंद। I welcome you all to Magnet Brains, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक सारा का सारा एजुकेशन आपको exclusively free of cost provide कराया जाता है। मतलब ये कि यहाँ पे कभी ऐसा नहीं होता कि आपको दो या तीन चैप्टर्स किसी भी सब्जेक्ट के फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ने के लिए मिलें और उसके बाद में फिर आपसे ये बोला जाए कि भाई बचे हुए सिलेबस को एक्सेस करने के लिए आपको हमें किसी तरीके की फ़ीस देना पड़ेगी या फिर कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। ऐसा Magnet Brains में नहीं होता। Magnet Brains प्रतिबद्ध है आप लोगों तक हर तरीके की परिस्थितियों में क्वालिटी कंटेंट लेकर आने के लिए, जिससे कि ना सिर्फ आप लोग अपने एग्जामिनेशंस में अच्छा परफॉर्म कर सकें बट साथ ही साथ आप लोग अपने करियर्स में भी अच्छा परफॉर्म कर सकें, अच्छे पदों पर पहुंचें और देश की तरक्की और उन्नति में आप लोग अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकें। तो इसी नोट पर हम लोग अपना आज का सेशन शुरू करेंगे। आ, हम लोग इसके पहले वाले सेशंस में पढ़ रहे थे हमारी हिस्ट्री class 12th, उसकी जो दूसरी किताब है हमारी एनसीईआरटी की, और उसका जो पहला चैप्टर है through the eyes of the travellers, या फिर इस तरह से बोलूँ कि थीम नंबर फाइव, इसको हम लोग डिस्कस कर रहे थे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने अल बरूनी के बारे में बातचीत करी थी। अल बरूनी और उसकी जो किताब उल हिंद उसने लिखी है उसके बारे में बातचीत करी, उसमें क्या क्वालिटीज़ थी, अल बरूनी कौन था, कहाँ से आया था, क्यों इंडिया की तरफ इंटरेस्ट हुआ उसका, और उसके बाद में फिर उसने किताबुल हिंद में क्या क्या चीज़ें डाली, किस तरीके से वो अपने चैप्टर्स की शुरुआत करता था, क्या और किन किन सब्जेक्ट्स को उसने टच किया था, कहाँ कहाँ वो रहा, कहाँ कहाँ वो इंडिया में घूमा, इन सारी बातों को हम लोगों ने डिस्कस कर कर ख़त्म किया था। आज उसके बाद जो सेकेंड इंपॉर्टेंट ट्रैवलर इस देश में आया, जिसने फिर अल बरूनी के बाद में इंडिया में घूमा, भ्रमण किया और उसके बाद में इसके बारे में फिर उसने अपना यात्रा वृत्तांत या फिर अपना डिस्क्रिप्शन लिखा था, अपने मेमोयर्स लिखे थे ट्रैवल्स के, उनके बारे में हमको बातचीत करनी है। और उस ट्रैवलर का नाम है इब्न बतूता। इब्न बतूता के बारे में हम लोग बातचीत करेंगे कि ये कौन था, कहाँ से आया था, एंड उसके बाद में इसने जो किताब अपनी लिखी है, जो मेमोयर्स लिखे हैं जिनका नाम है रिहाला, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। तो इब्न बतूता और इब्न बतूता की जो किताब है रिहाला, उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। साथ ही साथ फिर ये भी देखेंगे कि किन बातों को इसने डिस्क्राइब किया है, क्या ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स थी जो रेलिवेंट थी या इंपॉर्टेंट थी, और क्यों आखिर इनको हमें हम आज की तारीख में पढ़ रहे हैं, ये भी हमको इस पर्टिकुलर सेशन में समझ में आएगा। तो चलें शुरू करते हैं। पहला जो टॉपिक रहने वाला है वो रहने वाला है Ibn Battuta's Rihla, और उसमें भी जो सब टॉपिक रहने वाला है उसका नाम है an early globe an early globe trotter. चलें शुरू करते हैं। तो इब्न बतूता ने जो भी अपनी ट्रैवलिंग वगैरह करी, इब्न बतूता जहाँ जहाँ पर गए और जिन जिन जगहों पर रहे, उन सब के बारे में अपने यात्रा वृत्तांत में या फिर अपनी जो ट्रैवल्स के डिस्क्रिप्शंस या मेमोयर्स उन्होंने लिखे हैं, उनका नाम है रिहाला। इब्न बतूता की ट्रैवल्स वगैरह के ऊपर एक किताब उन्होंने लिखी थी जिनका नाम था रिहाला। अब ये जो किताब है ये अरबी भाषा में लिखी गई है या फिर अरबिक में लिखी गई है। अब इस किताब को पढ़कर हमको काफ़ी रिच डिटेल्स वगैरह जो हैं पता चलती हैं उन अलग अलग जगहों के बारे में, उन अलग अलग इलाकों के बारे में जहां पर ये गए थे। स्पेसिफिकली अगर हम लोग इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात कर लें तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट फोर्टीन सेंचुरी में किस तरीके का हुआ करता था। फोर्टीन सेंचुरी का मतलब क्या, तेरह सौ एक से लेकर तेरह सौ निन्यानवे या चौदह सौ के बीच की बात की जा रही है। तो फोर्टीन सेंचुरी में आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट किस तरीके का था, उसका किस तरीके का आपका सोशल लाइफ थी, किस तरीके का कल्चरल लाइफ थी, इस सब के बारे में बहुत रिच और बहुत इंटरेस्टिंग डिटेल्स वगैरह आपको इब्न बतूता की जो ये किताब है रिहला, इसमें देखने के लिए मिलती हैं। पहला सवाल ये कि इब्न बतूता था कौन और कहाँ से आया था। तो आज का जो आपका मोरक्को है, आज अफ्रीका में, नॉर्थ अफ्रीका में आपको जो देश देखने के लिए मिलता है जिसका नाम है मोरक्को, इब्न बतूता बेसिकली वहाँ पर जन्म हुआ था उसका, या फिर इस तरह से बोल सकते हैं कि अगर बाय नेशनैलिटी या एथनिसिटी आपको देखना हो तो ये बंदा मुरक्कन था। मुरक्का, मोरक्को में भी एक जगह पड़ती है टेंजायर, वहां पर इनका जन्म हुआ था और ये बहुत अच्छे परिवार में जन्मे थे, बहुत रिस्पेक्टेबल और एजुकेटेड फैमिली में इनका जन्म हुआ था। और इस पर्टिकुलर फैमिली की जो थी एक्सपर्टीज थी आपका रिलीजियस लॉज में, जिसका क्योंकि ये पूरा का पूरा आपका मुस्लिम इलाका था तो रिलीजियस लॉ से मतलब है शरिया लॉ। तो बेसिकली ये एक ऐसे परिवार में जन्मे थे जिसकी समाज में बहुत इज्जत थी और वो बहुत पढ़े लिखे लोग थे और उनकी जो एक्सपर्टीज थी वो किसमें थी, इस्लामिक रिलीजियस लॉ में थी, जिसको शरिया भी बोला जाता है। तो इसी ट्रेडिशन को आगे बढ़ाते हुए, true to the tradition of his family, Ibn Battuta received literary and scholastic education when he was quite young. तो क्योंकि काफी पढ़े लिखे घर में जन्मे थे और ये लोग आपका ये जो फैमिली थी ये इस्लामिक लॉ के एक्सपर्ट माने जाते थे, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए जब इनके घर में बच्चा बेटा हुआ तो इसको भी जो है उन्होंने काफी छोटी उम्र से लिटरे आपका लिटरेरी और स्कॉलिस्टिक एजुकेशन वगैरह देना शुरू कर दिया। लिटरेरी और स्कॉलिस्टिक एजुकेशन किसका, आपका जो शरिया लॉ है और इससे रिलेटेड जो भी बाकी सारी चीजें हैं और बाकी जो भी सब्जेक्ट्स वगैरह पढ़ाए जाते थे उस सबका शिक्षा दीक्षा जो है इनकी काफी छोटी उम्र से शुरू हो गई थी, काफी यंग एज से इनको पढ़ाई लिखाई वगैरह की तरफ में डाल दिया गया था और इनका रुझान भी उस तरफ था। खैर आगे बढ़ते हैं। हालांकि इनके जो क्लास के दूसरे मेंबर्स थे, unlike most of the members of his class, Ibn Battuta considered experience gain through travels to be a more important source of knowledge than books. पढ़ाई लिखाई की तरफ रुझान था, मगर जो दूसरे आपके क्लास के बच्चों की आप बात कर लोगे तो उनकी अपेक्षा इब्न बतूता का मानना क्या था कि आपको जो एक्सपीरियंस घूमने से मिलता है, किसी भी जगह अगर आप ट्रैवल करते हो और उससे आपको जो नॉलेज या फिर जो ज्ञान मिलता है वो ज्यादा रेलेवेंट है या वो ज्यादा जरूरी है किताबों में जो लिखा हुआ है उसकी अपेक्षा। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है यहां से, क्योंकि फिर अपने को यह समझ में आता है कि इस आदमी का ट्रैवलिंग के प्रति इतना ज्यादा रुझान क्यों था, क्योंकि जिस वक्त में बात हो रही है उस वक्त में ट्रैवल करना काफी मुश्किल माना जाता था और ऐसी परिस्थितियों में भी इसने अगर जितनी दुनिया के बारे में जानकारी थी उसकी आधी दुनिया अगर अपने घूम डाली थी तो इसका मतलब कुछ ना कुछ तो पैशन रहा होगा उसका। वो जो पैशन है हमको यहाँ पे समझ में आता है कि क्लास में जो दूसरे बच्चे हैं जो साथ में बैठ के पढ़ने वाले हैं उनके उनके साथ में बैठकर इब्न बतूता पढ़ते तो थे, मगर अब यहाँ पे इनके दिमाग में क्या बात बात थी कि भाई किताबों में जो लिखा हुआ है इसको पढ़ के सीखने की अपेक्षा अगर मैं घूमूंगा, अगर मैं ट्रैवल करूंगा तो उससे जो नॉलेज मुझे मिलेगा वो ज्यादा रेलेवेंट है। तो यहीं से फिर पता चलता है कि इनको ट्रैवलिंग बहुत पसंद थी, इनको घूमना फिरना जो है बहुत अच्छा लगता था और इसी के चलते ये बहुत दूर दूर के इलाकों में गए और इन्होंने आपका जो दुनिया के ऐसे ऐसे इलाके जो इनके पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम अनएक्सप्लोर्ड थे, दुनिया के एकदम इस तरह से कह सकते हैं एकदम नई दुनियाएं जो है इन्होंने एक्सप्लोर करी हैं और नए नए आपके इलाकों के लोगों से ये मिले।
इंडिया के लिए के लिए इन्होंने प्रस्थान किया था 1332 से लेकर 33 के बीच में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 1332 से 33 के बीच में ये इंडिया के लिए निकले थे। उसके पहले ये मक्का एक बार गए थे पिलग्रिमेज ट्रिप पर, जो आपका हज होता है मुसलमानों का, उसमें ये एक बार आपका मक्का गए थे ट्रिप के ऊपर। और उसके बाद में फिर इसके अलावा ये Syria, Iraq, Persia, Yemen, Oman, इतनी सारी जगहों पर जो है का, काफ़ी बार घूम चुके थे। और आपका जो ईस्ट कोस्ट था अफ्रीका का, वहाँ के भी काफ़ी सारे ट्रेडिंग पोर्ट्स वगैरह पर ये जा चुके थे। कुल मिलाकर यह है कि इन्होंने नॉर्थ अफ्रीका लगभग लगभग पूरा देख लिया था और आपका जो अफ्रीका का ईस्टर्न कोस्ट है, यानी कि अगर हम लोग इंडिया के मुंबई से चलेंगे तो फिर हम लोग जिस कोस्ट पर लगेंगे उसको अफ्रीका का ईस्टर्न कोस्ट बोला जाता है। वहाँ के कई सारे आपके जो इंपॉर्टेंट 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 आपके ट्रेडिंग पॉइंट्स थे, वहाँ तक ये घूम आए थे। अब जाहिर सी बात है यहाँ पर क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा हुआ है कि हिंदुस्तानियों का काफ़ी मात्रा में यहाँ पर ट्रेड होता था, तो यहाँ पर ये कुछ ना कुछ इंडियंस वगैरह के साथ में मिले होंगे, या फिर यहाँ पर ये इंडियंस के साथ में अगर मिले नहीं भी हो तो कम से कम हिंदुस्तान से जो व्यापार हो रहा था वो तो इन्होंने देखा ही होगा, क्योंकि हिंदुस्तान के साथ अरब का काफी बड़े लेवल पर हजारों सालों से मसालों का व्यापार और बाकी सारी चीजों का व्यापार वगैरह चल रहा है। तो ये सारी बातें देखकर इनको इंडिया के बारे में कुछ ना कुछ पता चला होगा और एक इंटरेस्ट भी जागा होगा कि कौन सी जगह है, क्या है। तो फिर इसलिए इन्होंने डिसाइड किया होगा कि चलते हैं, और उसके बाद अल्टीमेटली फिर तेरह सौ बत्तीस तैंतीस में ये निकल कर आए। ये बात बताने का लॉजिक ये है कि ऐसा नहीं था कि इब्न बतूता जिंदगी में पहली बार घर से बाहर निकला और अपने और और मतलब इधर उधर ठोकर खाते हुए हिंदुस्तान पहुंच गया। ये एक प्रोफेशनल ट्रैवलर माना जा सकता है और ये पचासों जगह पहले घूम कर आ चुका है। मोरक्को से मक्का का, का डिस्टेंस भी छोटा मोटा नहीं है, मगर इसने वो भी कवर किया। उसके बाद में फिर ये जो बाकी सारे देशों के नाम आ रहे हैं ये भी काफी डिस्टेंसेस पर है, यहाँ पे भी घूम कर आया। अफ्रीका के ईस्ट कोस्ट में कई सारे ट्रेडिंग पोर्ट्स पर गया है, इसका मतलब इसने काफी डिस्टेंसेस कवर कर रखे थे, प्रोफेशनल ट्रैवलर था। और ऐसा नहीं था कि मतलब पहली बार आपका आपका बाहर निकला है और उसके बाद में बस जैसे हिंदुस्तान पहुंच गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है, इसको याद रखना। चले आगे बढ़ते हैं। तो फाइनली इन्होंने मोरक्को से हिंदुस्तान का अपना सफ़र शुरू किया और ये ज़मीन के रास्ते जो हैं इंडिया आए थे। तो वही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि travelling overland through Central Asia Ibn Battuta reached Sindh in 1333। Sindh आज की तारीख में तो पाकिस्तान में चला गया है, मगर उस टाइम पीरियड में ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट का पार्ट हुआ करता था। सॉरी, ये इंडियन, ये आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट का तो खैर पार्ट था ही था, ये हिंदुस्तान का हिस्सा माना जाता था। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लिए 1333 में निकलते हैं और आपका जो ये ज़मीन का रास्ता है, ये ज़मीनी रास्ता लेते हुए अल्टीमेटली वो सिंध वगैरह पहुंच जाते हैं। ठीक है जी, तो 1333 में सिंध आपके इब्न बतूता पहुंचते हैं। अब यहाँ पर पहुंचने के बाद इस वक्त जब ये यहाँ पर आए थे तब दिल्ली में दिल्ली सल्तनत थी। इस वक्त मुगलों का राज तो आया नहीं था, मुगलों का राज इसके लगभग डेढ़ सौ दो सौ साल बाद आया है। तो, तो आपका यहाँ पर पहुंचने पर इनको दिल्ली सल्तनत में जो आपके सुल्तान हुआ करते थे जिनका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक नाम का सुल्तान दिल्ली में तब बैठा करता था। इसको उसके बारे में पता चला कि ये बहुत भाई आप, आपका जेनरस किस्म का आदमी है और आपका जो आर्ट्स और बाकी सारा जो साइंस और नॉलेज है उन सबका बहुत बड़ा पैटर्न है। तो जब इनको पता चला, lured by his By his reputation as a generous patron of arts and letters, he set off for Delhi, passing through Multan and Ukh. यानी कि सबसे पहले ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट में कहाँ पहुंचे थे? थर्टीन आपका थर्टी टू थर्टी थ्री के बीच में इन्होंने आपका मोरक्को से सफर शुरू किया। वहां से घूमते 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 लगभग साल भर के अंदर अंदर ये सिंध पहुंच गए। सिंध जो आज की तारीख में पाकिस्तान में है, मगर तब इंडिया का पार्ट माना जाता था। खैर, अब यहाँ पर पहुंचने के बाद में इनको दिल्ली के बारे में पता चला कि भाई दिल्ली में दिल्ली सल्तनत है और आपका वहां पे जो सुल्तान बैठता है वो बड़ा पैटर्न और जेनरस किस्म का आदमी है, वो आर्ट्स की बहुत इज्जत करता है, लेटर्स यानी कि लिखी हुई किताबें जो हैं उनको बहुत पसंद करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इन सारी बातों के के तहत इनसे मिलने की इच्छा और इनसे कुछ आपका जिन आपका इनका पैट्रोनेज लेने की ख्वाहिश में ये दिल्ली के लिए निकलते हैं सिंध से, और ये मुल्तान और ऊक नाम की जो दो जगह हैं यहाँ से होते हुए दिल्ली पहुंचते हैं। अब दिल्ली पहुंचने के बाद में सुल्तान से मुलाकात होती है। अब जो सुल्तान थे वो इनकी स्कॉलरशिप से इंप्रेस हो जाते हैं, क्योंकि पढ़ा लिखा इंसान तो था ये, और जैसा कि हमने बात की थी कि ये इस्लामिक जो लॉ होता है शरिया वगैरह, उसको काफ़ी बचपन से जो है इनको सिखाया गया था। तो अल्टीमेटली जब ये यहाँ पे पहुंचते हैं और सुल्तान जो है इनकी स्कॉलरशिप से, इनकी ज्ञान वगैरह से इंप्रेस होता है, तो उसके बाद में ये इनको काजी के तौर पर अपॉइंट कर देता है। काजी या फिर इस तरह से बोल सकते हैं जज ऑफ दिल्ली। काजी का मतलब होता है जो आपके ये केसेस वगैरह सुनता है, सारी चीजें, जिस तरह से आज की तारीख में जज होता है उसी तरह से। तो ये दिल्ली का काजी बना दिए जाते हैं या फिर जज ऑफ दिल्ली बना दिए जाते हैं। अब इस पोजीशन में ये कई सालों तक रहते हैं और दिल्ली में काफी वक्त ये अपना बिताते हैं। अल्टीमेटली फिर कुछ वक्त आ, कुछ सालों तक यहाँ पे बढ़िया जिंदगी जीने के बाद में सुल्तान के साथ में किसी बात पे गलतफहमियां हो जाती हैं या मन मुटाव हो जाते हैं, तो उसके बाद में शहर काजी बनाए गए थे और लोगों को सजाएं सुनाते थे, वहां से फिर इनको उतारा जाता है और उसके बाद इनको जेल में डाल दिया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये दिल्ली पहुंचने के बाद काफी सालों तक अच्छी जिंदगी जी के जेल में बंद हो जाते हैं। खैर, कुछ वक्त के बाद में आपकी जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी इनके और सुल्तान के बीच में वो साफ होती हैं और उसके बाद में इनको फिर से जो है इंपीरियल सर्विस में ले लिया जाता है, इनको फिर से बादशाह की सर्विस में रख लिया जाता है। अल्टीमेटली 1342 में, अब 1333 में ये आप हिंदुस्तान आपका सिंध आया था और उसी साल जो है आपका दिल्ली पहुंच गया। 1333 से 1343 लगभग 10 साल होते हैं, उससे एक साल कम यानी कि नवे साल हिंदुस्तान आने के बाद में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंटर करने के नवे साल में 1342 में इनको ऑर्डर किया जाता है कि भाई आप जो है सुल्तान के दूत के तौर पर चाइना जाइए, चाइना में जो आपका मंगोल रूलर बैठा हुआ है उसके पास में हमको अपना एक दूत भेजना है, एक ऐसा अपना एम्बेसडर भेजना है जो वहां पर जाके हमारे सुल्तान का अपना पक्ष वगैरह रख सके, हमें उनके साथ में जो रिश्ते नाते बनाने हैं वो बातचीत वगैरह कर सके। तो ये आप ये सारा काम अब आप हमारे लिए करोगे। तो अल्टीमेटली 1342 में इनको बोला बोला जाता है कि भाई आप चाइना जाओ। अब इनका मन था नहीं था मैटर नहीं करता, मगर सुल्तान ने बोला है तो फिर जाना तो पड़ेगा। तो अल्टीमेटली फिर यहां से इब्न बतूता की जो जर्नी है इंडिया से चाइना के लिए शुरू होती है। अब कैसे वो आगे बढ़ती है उसके बारे में अपन लोगों को बातचीत करनी है। चलें आगे बढ़ते हैं।
अब ये जो नया असाइनमेंट इनको दिया जाता है जिसमें इब्न बतूता को बोला गया है कि दिल्ली के सुल्तान की तरफ से मंगोल रूलर के पास में आप चाइना जाओ, तो इस नए असाइनमेंट के साथ में ये फिर से जो है अपनी यात्रा की शुरुआत करते हैं। और पहले तो ये घूमते घामते पहुंचते हैं मलाबार, सेंट्रल इंडिया के रास्ते से होते हुए, मध्य भारत से होते हुए ये केरल जाते हैं। केरल का जो मलाबार का कोस्ट है ये वहां पर पहुंचते हैं। मलाबार के कोस्ट से फिर ये जाते हैं मालदीव्स। मालदीव्स में फिर ये वहां पे लगभग 18 महीने रुकते हैं, यानी कि लगभग डेढ़ साल के करीब ये मालदीव में रुकते हैं। और वहां पर भी ये काजी की पोस्ट पर जो है अपॉइंट किए जाते हैं या काजी के तौर पर ये वहां पर एक्ट करते हैं। मगर अल्टीमेटली उसके बाद में फिर यहाँ पे मन नहीं लगा या इच्छा भर गई या जो देखना था देख दाख लिया, तो अल्टीमेटली फिर ये मालदीव से निकलते हैं श्रीलंका। श्रीलंका से इसके बाद एक बार ये फिर मलाबार के कोस्ट पर वापस जाते हैं और मलाबार के कोस्ट से फिर माल, एक बार मालदीव जाते हैं और उसके बाद में फिर ये अपना जो चाइना का मिशन था उसको रिज्यूम करते हैं। और इसके लिए पहले बंगाल और बंग, और साथ ही साथ ये बंगाल और असम भी जो है इस बीच में ये घूम आते हैं। तो इस, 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 इससे अपने को एक बात समझ में आती है कि इस, इस इंसान ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट का एक बड़ा इलाका जो है घूम लिया था। फिर से देख लेते हैं एक बार क्या कहां से कहां गए थे। पहले ये आपका जो अपना इनको बोल दिया गया दिल्ली में कि आपने चाइना जाना है, तो इसके लिए भाई ने पूरा मध्य भारत क्रॉस करते हुए केरल के मलाबार में आया, मलाबार से मालदीव गया, वहां पे कुछ 18 महीने काजी के तौर पर रहा, वहां से श्रीलंका गया, श्रीलंका से फिर मालदीव आपका मलाबार गया, मलाबार से फिर मालदीव गया और उसके बाद में फिर जो है चाइना का अपना अपना जो रास्ता, चाइना का जो अपना मिशन था उसको फिर से प्रोसीड किया। इस बीच में इसने असम और पश्चिम बंगाल का इलाका भी देख लिया। तो काफी बड़ा पोर्शन जो है अल्टीमेटली इतना समझ में आ रहा है कि इस बंदे ने कम टाइम पीरियड में घूम लिया था। चले आगे बढ़ते हैं। अब फिर ये फाइनली पहुंचते हैं आपका इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सुमात्रा से ये एक शिप पकड़ते हैं और यहां से फिर एक दूसरा शिप लेके अल्टीमेटली जो चाइना का पोर्ट टाउन है जिसको जैतून बोला जाता था, जिसको आज की तारीख में क्वानजाऊ के नाम से जाना जाता है, ये वहां पर पहुंचते हैं। अल्टीमेटली ये चाइना में भी फिर काफी ज्यादा घूमते हैं। कई लोग ये कहते हैं कि बीजिंग तक भी जो है चाइना में पहुंच गए थे, मगर यहाँ पे लंबे वक्त तक रुके रुके नहीं और अल्टीमेटली 1347 में इन्होंने डिसाइड किया कि अब लौट जाना चाहिए। अब और उसके बाद में फिर घूमते घामते फिर अपना वापस देश वगैरह लौट गए, जो भी है। मगर इनका अब ये जो अकाउंट है, ये जो पूरा का पूरा इन्होंने इधर से उधर इधर से उधर दस जगहों पर ये जो घूम रहे हैं, ये जो घूमने का ये जो एक घुमक्कड़ी है, इसका जो इन्होंने अपना अल्टीमेटली जो अकाउंट है, जो यात्रा वृतांत लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत रेलेवेंट है। और कई बार इसको कंपेयर किया जाता है एक दूसरे ट्रैवलर के साथ में जिसका नाम था Marco Polo. Marco Polo China visit किया था और ये इंडिया भी आया था, और ये आया कहां से था? ये वेनिस से आया था। थर्टीन सेंचुरी के आसपास, लेट थर्टीन सेंचुरी में ही ये बंदा भी आया। लेट थर्टीन सेंचुरी का मतलब है ट्वेल्व हंड्रेड्स के की आप बात की, आखिरी दहाइयों की अगर आप बात कर लो, उसमें मार्को पोलो इंडिया और चाइना और बाकी सारा इलाका घूम के गया था। और ये कहां से आया था? वेनिस के का जो आपका इलाका है वहां से ये बंदा पहुंचा था, जो आज की तारीख में आपका इटली में आता है। तो कई बार इनका जो रिकॉर्ड है, ये जो आपका मार्को पोलो ने छोड़ा था और ये जो आपका इब्ने बतूता ने अपना जो रिकॉर्ड छोड़ा है, कई बार इन दोनों को कंपेयर किया जाता है और इसकी मदद से भी जो है समझने की कोशिश की जाती है कि इनके ऑब्जर्वेशन में आखिर कितनी कॉमनैलिटीज हैं, या फिर इस तरह से बोल सकते हैं कि एक अरब और एक यूरोपियन अगर एक ही देश में बहुत ज्यादा टाइम पीरियड के डिफरेंस में नहीं आए, 40-50 साल का जो टाइम डिफरेंस इनके बीच में रहा भी होगा, उसके डिफरेंस में ये लोग अगर आए हैं तो इसमें इंडियन सब कॉन्टिनेंट के इनके ऑब्जर्वेशंस में कितना फर्क है और इस बीच में इंडियन सब कॉन्टिनेंट आखिर कितना बदला होगा, इस चीज को भी एक अच्छा ऑब्जर्वेशन हमको यहां से करने के लिए मिलता है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब इब्न बतूता की एक खासियत ये थी कि ये जहां पर भी जाता था, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इब्न बतूता की अब खासियत ये थी कि जहां पर भी जाता था वहां आप जो नए कल्चर्स वगैरह इसको देखने को मिल रहे हैं, जो नए लोग आपको देखने को मिल रहे हैं, वहां पे उनके जो धार्मिक बिलीव्स हैं, उनकी जो वैल्यूज हैं, सोशल वैल्यूज, मॉरल वैल्यूज, इन सब के बारे में ये जितना भी ऑब्जर्वेशंस करते थे उनको बहुत मेटिकुलसली रिकॉर्ड किया करते थे, मतलब बहुत डिटेल में जो है इसको रिकॉर्ड किया करते थे। आगे है, we need to bear in the mind that the globe trotter was travelling in the fourteen century when it was much more arduous and hazardous to travel than what it is today. अब ये सारी बातें जब हम लोग कर रहे हैं कि इब्न बतूता यहाँ गया, वहां गया, ऐसा किया, वैसा किया और इतना सारा जो घूमा है उसको इसने रिकॉर्ड भी किया, ये सब पढ़ते वक्त अपने को इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा, ये अभी की बातचीत नहीं हो रही है, ये सारी की सारी ट्रैवलिंग हो रही है फोर्टीन सेंचुरी में, यानी कि सन तेरह सौ एक से लेके तेरह सौ निन्यानवे या चौदह सौ के बीच के जो सौ साल है, इस सेंचुरी में जो है ये बंदा जो है ट्रैवल कर रहा है। और इस वक्त में एक से दूसरी जगह जाना बहुत एक तो मुश्किल काम हुआ करता था और इसके अलावा बहुत हैजार्डस हुआ करता था, क्योंकि सफर जो है आज की तरह सुगम नहीं था। पचास तरीके की आपको दिक्कतें आती थी और सबसे बड़ी बात लुटेरों का डर है, चोर उचक्कों का डर है, डाके पड़ने का डर है, आपकी जान तक जो है जा सकती है, बहुत सी दिक्कतें आती थी। तो इन सारी चीजों को जो है ध्यान में रखना पड़ेगा और इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए इब्न बतूता के जो ट्रैवल्स हैं वो बहुत रेलेवेंट हैं। इसको हमको मानना पड़ेगा कि बहुत डेयरिंग इंसान था जो इस तरीके के टाइम पीरियड में इतनी लंबी लंबी यात्राएं करने का साहस रखता था। अब इब्न बतूता की किताब के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो उस वक्त में बाय फुट जब आप ट्रैवल करते थे तो मुल्तान से दिल्ली आने में लगभग चालीस दिन लगते थे और सिंध से दिल्ली आने में लगभग पचास दिन लगते थे। तो चालीस दिन का सफर मुल्तान से दिल्ली का होता था और सिंध से दिल्ली का जो सफर है वो लगभग पचास दिन का होता था। दौलताबाद, जिसको देवगिरी भी बोला जाता है, नीचे के इलाकों में आपको दक्कन में मिलता है, वहां से दिल्ली जो है लगभग आप चालीस दिनों में कवर कर लेते हो और ग्वालियर जो हुआ करता था वहां से दिल्ली तक का जो सफर है वो लगभग दस दिनों में कवर हो जाता था। इस तरीके से अपने को पता चलता है कि बाय फुट ये डिस्टेंस कितने कितने टाइम में कवर होते थे। आज आपको ट्रेन पकड़नी है कुछ घंटों में या फिर मैक्स टू मैक्स आपका एक दिन का जो सफर है वो कर कर आप कश्मीर से कन्याकुमारी पहुंच जाओगे एक या दो दिन के सफर में। अब ये जो है चालीस चालीस पचास पचास दिन आपकी ट्रैवलिंग कंटिन्यूअसली कर रहे हैं तब एक से दूसरी जगह पहुंच रहे हैं। इससे ये भी समझ में आता है कि उस वक्त में यात्रा करना कितना मुश्किल हुआ करता था, कितना जो है दुर्गति हुआ करती थी। कई बार तो लोग बोलते थे कि चलो छोड़ो यार, अब कौन इतना लंबा जाए, बीच में यात्राएं छोड़ छोड़ के चले जाते थे। मगर इब्न बतूता की दाद देना पड़ेगी कि पचास पचास दिन उस बंदे ने जो है ट्रैवल किया है, अपने मकसदों से डिगा नहीं और अल्टीमेटली उसके चलते एक से दूसरी नई नई जगहों पर पहुंचा और उनका रिकॉर्ड वगैरह लिखा, जिसके कारण हमें एक रिच सोर्स ऑफ हिस्ट्री जो है प्रोड्यूस कर कर उसने दिया है और उसकी मदद से हम लोग ज्यादा इफेक्टिवली जो है अपने इतिहास के उस वक्त को एक ट्रैवलर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ पा रहे हैं। चलें आगे बढ़ते हैं।
अब ये एनसीईआरटी में एक छोटा सा आपको ब्लॉक दिया हुआ है जिसमें ये समझाने की कोशिश की गई है कि उस वक्त में ट्रैवलिंग कितनी मुश्किल होती थी। और कई लोग जैसे आज की तारीख में ट्रैवलिंग फ़न के लिए करते हैं एक से दूसरी जगह, ऐसा नहीं था। आप हो सकता है आपको मज़ा भी आए घूमने में, सा, सारी चीज़ें ठीक हैं, मगर अल्टीमेटली ट्रैवलिंग अपने साथ में अपने कुछ चैलेंजेस भी लेकर आती थी और सिर्फ शारीरिक चैलेंजेस लेकर नहीं आती थी, मानसिक और भावनात्मक तौर पर भी, इमोशनली भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाती थी। किस तरह से वो हम लोग अब देखेंगे। ये जो हेडिंग है इसकी वो है लोनली ट्रैवलर, और ये जो एक्सर्ट है या फिर इस तरह से बोल सकते हैं कि जो लाइंस वगैरह हैं इनको आपकी जो इब्ने बतूता की किताब है रिहाला <clears throat> उसमें से उठाया गया। अब उसमें इब्न बतूता जो बताते हैं उससे अपने को समझ में आता है कि ट्रैवलिंग कितना मुश्किल हो जाती है और मानसिक तौर पर अगर इंसान मजबूत ना हो तो उसको किस हद तक तोड़ सकती है। देखते हैं। Robber, uh, robbers were not the only hazard on long journeys. The travelers could feel homesick or fall ill. Here is an excerpt from the Rihla. तो इसमें वही बात अपने को बताने की कोशिश की गई है कि एक तो खतरा ये था कि अगर आप ऐसे ट्रैवल करोगे उस टाइम पीरियड में तो रास्ते में आपको चोर उचक्के और डाकू वगैरह काफ़ी मिला करते थे, तो ये तो एक खतरा था ही था। इसका तो इसके बारे में तो खैर बात करने की ज़रूरत ही नहीं है कि अगर आप लंबी जर्नीज पर निकलोगे तो ये खतरा तो है कि आपके ऊपर हमला हो जाएगा, तो आपके जो चोर उचक्के या लुटेरे या डाकू हैं वो आपके ऊपर हमला कर सकते हैं, ये खतरा तो था, ये तो ऑब्वियस था खतरा था। इसके अलावा कई बार जो है आपके ट्रैवलर्स को होम सिक लगने लगता था, घर की याद आ जाती थी, या फिर वो कई बार बीमार पड़ जाते थे। अब ऐसा भी नहीं था कि रास्ते में कहीं पे आपको कोई हॉस्पिटल मिल जाए या कोई डॉक्टर मिल जाए, इस तरीके की चीज़ें। तो अब अगर आप बीमार पड़ गए और आपकी किस्मत खराब है तो हो सकता है वो बीमारी आपकी जान ही ले ले, या फिर आप होम सिक हो और अब घर की बहुत याद आ रही हो, अकेलापन महसूस कर रहे हो, तो ऐसा भी नहीं कि फिर कोई ट्रेन पकड़ो या कोई फ्लाइट ले लो और एकदम से दौड़ के घर पहुंच जाओ। अगर वहां से घर वापस भी लौटोगे तो कई महीनों निकल कई महीने जो है घर पहुंचने में लग जाएंगे। इस तरीके की परिस्थितियां हैं। अब उसमें ट्रैवलिंग कितनी मुश्किल थी उसको समझाने के लिए रिहाला की जो किताब है इब्न बतूता की, उसमें से एक एक्सर्ट लिया गया, एनसीईआरटी में है इसलिए मैं भी आप लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूं। इसमें इब्न बतूता बोलते हैं, I was attacked by the fever and I actually tied myself on the saddle with a turban cloth in case I should fall off by the reason of my weakness. यानी कि रास्ते में इनको ज्वर आ गया था या फिर इनको रास्ते में बुखार आ गया था। I was attacked by the fever यानी कि मेरे को मेरे ऊपर बुखार ने हमला कर दिया। कहने का मतलब क्या है कि मुझे काफी तेज बुखार आ गया था एंड मैंने अपने आप को, आपका जो घोड़े का आपका जो सैडल होता है जिसके ऊपर बैठ के आपके ट्रैवलर्स चलते हैं, उसके साथ में अपनी जो टर्बन है, जो पगड़ी वगैरह पहनी जाती है, उसके कपड़े से मैंने अपने आप को सैडल से बांध लिया, जिससे कि ये हो जिससे कि ये होगा कि अगर मैं इतना कमजोर हो जाऊं कि मैं अपने घोड़े को ढंग से पकड़ ना पाऊं तो ये ना हो कि मैं उससे गिर जाऊं, अपनी वीकनेस वगैरह के कारण मैं उससे गिर ना जाऊं। तो इसलिए मैंने अपने आप को सैडल से या फिर जो आपकी जीन होती है जिस घोड़े के ऊपर जो लगाई जाती, जाती है उसके साथ में मैंने अपने आप को बांध लिया। कैसे बांध लिया? टर्बन का जो क्लोथ है उसकी मदद से, ताकि मैं अपने आप को सस्टेन कर सकूं।
So at last we reached the town of Tunis and the townsfolk came to welcome the Sheikh and the son of the Qazi. अब इब्न बतूता जहां पर जा रहा था तो वो अकेला नहीं जा रहा था, इसके साथ में और भी काफी सारे लोग जो हैं जा रहे थे। अल्टीमेटली ये लोग जहां जा रहे थे उस जगह का नाम था ट्यूनिस, टाउन ऑफ ट्यूनिस। ये यहाँ पर पहुंचते हैं और जैसे ही ये यहाँ पर आते हैं तो शहर के जो लोग हैं वो निकल कर आते हैं इसके साथ में जो दूसरे लोग आपका ये सफर पूरा कर कर आए हैं उनको वेलकम करने के लिए। कोई आपका जो शेख था उसको वेलकम करने के लिए बाहर आ जाता है, कोई जो काजी का लड़का था उसको जो है आपका वेलकम करने के लिए बाहर आ जाता है। ठीक है जी। On all sides they came forward with greetings and questions to one another. अब जो मतलब आपके यात्री इब्न बतूता के साथ में ट्यूनिस के शहर में पहुंचे हैं और जो ट्यूनिस के शहर के रहने वाले लोग हैं वो एक दूसरे को ग्रीट करते हुए आते हैं, एक दूसरे से हालचाल पूछने और सारी चीजें कर रहे हैं। ठीक है। Since there was none of them I knew, I felt so sad at the so sad at the heart on account of my loneliness that I could not restrain the tears that started to flow my eyes and I wept bitterly. अब क्योंकि ट्यूनिस शहर में इब्न बतूता का कोई जानने पहचानने वाला था नहीं, तो यहाँ पर किसी ने उनका जो है हालचाल नहीं लिया। जो टाउन के लोग आए थे और जो बाकी यात्रियों से मिल रहे थे, सारी चीजें हो रही थी, इनमें से किसी ने इब्न बतूता से नहीं पूछा कि भैया तुम कैसे हो, क्या सफर वगैरह ठीक है, सारी चीजें। तो जब इनको इनको इन्होंने ये बोला कि क्योंकि मुझे कोई जानता था नहीं तो मेरा कोई हालचाल लेने के लिए नहीं आ रहा, मुझे कोई ग्रीट नहीं कर रहा, मुझसे कोई बात नहीं कर रहा, बाकी सब लोग आपस में लगे हुए हैं, इससे मुझे दिल में बहुत खराब लगा, मुझे बहुत ज्यादा जो है अकेलापन महसूस हुआ, बहुत ज्यादा लोनलीनेस मेरे दिल में महसूस हुई और अल्टीमेटली इसके चलते हुआ ये कि मैं अपने आंसू नहीं रोक पाया एंड मेरे और मैं बहुत बुरी तरीके से जो है फूट फूट कर रोने लगा। But one of the pilgrims realise the cause of my distress. मगर अब जब मुझे रोते हुए एक पिलग्रिम ने देखा, जो एक आपका तीर्थयात्री मेरे साथ आया था, उसने देखा या तीर्थ तो उसने अल्टीमेटली फिर रियलाइज किया कि मैं क्यों रो रहा हूं और फाइनली वो मेरे पास आया और मुझे ग्रीट किया, उसने मेरा हाल चाल लिया और इस तरीके की चीजें। तो यहां से अब ये जो इब्न बतूता ने बात बताई, इससे दो तीन बातें समझ में आती हैं। रास्ते में अगर आप बीमार पड़ जाओ तो उस बीमारी के साथ में आपको अपनी शारीरिक क्षमता से ही लड़ना पड़ेगा। अगर आपकी बॉडी में रेजिस्टेंस नहीं है तो फिर आप सफर में मारे जा सकते हो। अब यहां पर जैसे ये बीमार पड़ गया तो ऐसा नहीं है कि पैरासीटामोल ले लिया या फिर कोई एंटीबायोटिक ले लिया और बुखार उतर गया, डॉक्टर को दिखा दिया रास्ते में, ऐसी व्यवस्था नहीं थी। अल्टीमेटली क्या हालत आ रही है, बुखार है, वीकनेस आ रही है, तो कहीं गिर ना जाऊं घोड़े से, तो अपनी जो टर्बन है उससे अपने आप को अपनी जीन से या फिर अपने सैडल से बांध रखा है। उसके बाद में जब पहुंचे कहीं पर तो एक ऑल टुगेदर नया शहर है, कोई जानने वाला नहीं, कोई पहचानने वाला नहीं, तो अकेलापन आपके ऊपर हावी हो गया। इतना हावी हो गया कि इतनी मुश्किलात का पा, को पार करके आने वाला बंदा भी जो है इमोशंस में बह गया और बच्चों की तरह फूट फूट के रोने लगा। और फिर एक व्यक्ति ने जब रोते हुए देखा और आके जब चार बातें अच्छी करी तो उस तक का जो है डिस्क्रिप्शन उसने किया। तो इससे समझ में आता है कि यात्राएं कितना मुश्किल हुआ करती थी और इब्न बतूता वाकई में एक बहुत डेयरिंग आदमी था जो उसने इतनी लंबी लंबी यात्राएं करी थी। चलें आगे बढ़ते हैं।
तो वही बात जो इसमें, हाँ, ये जो आपको जो छोटा सा ब्लॉक यहाँ पे बताया गया है उसी बात को फिर यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया गया है कि ट्रैवलिंग जो थी वो बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हुआ करती थी। ऐसा नहीं कि आज बैठे और बहुत इंश्योरिटी के साथ में आप एक से दूसरी जगह पहुंच जाओगे। ट्रैवलिंग बहुत इनसिक्योर हुआ करती थी। रास्ते में कई बार, अब कई सारी यात्राओं पर इब्न बतूता अपने रिहाला में लिखते हैं कि भैया मेरे पर पचासों बार जो है हमले हुए थे, एक से दूसरी जगह जाते वक्त कई बार आपके जो रॉबर्स होते थे, बैंड ऑफ रॉबर्स वगैरह, कईयों बार इनके हमले जो है मैंने झेले थे। तो इसीलिए होता यह था कि ये कोशिश करता था कि अकेला ट्रैवल करने की जगह मैं किसी कारवान में ट्रैवल करूं। कारवान का मतलब होता है जहां पे कुछ इकट्ठे लोग जो हैं एक साथ एक से दूसरी जगह मूव करते हैं, बजाय एक बंदे या दो बंदे के। तो क्योंकि इनकी किताबों में अपने को जिक्र मिलता है कि बार बार इनके ऊपर रॉबर्स के हमले हो रहे हैं, एक से दूसरी जगह जाओगे तो आपके जो लुटेरे होते थे हाईवेज वगैरह के, वो हमला किया करते थे, ठीक है जी। तो इसलिए इब्न बतूता अपनी सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए कई बार कारवान में जो है वो मूव करना पसंद करते थे कंपेनियंस के साथ में, कि अगर हमला वगैरह हुआ तो झेल लेंगे, लड़ वड़ लेंगे, अकेला तो आदमी कुछ कर नहीं सकता। मगर इसके इसके बाद भी ऐसा नहीं था कि हाईवे रॉबर्स ने इनके ऊपर हमले करना बंद कर दिए। हाईवे रॉबर्स के हमले उसके बाद भी इनको झेलने पड़े। जैसे जब ये मुल्तान से दिल्ली जा रहे थे तो इनका जो कारवान था इसके ऊपर हमला हुआ और इनके जो कई सारे फेलो ट्रैवलर्स वगैरह थे, अब लड़ाई झगड़ा हुआ होगा, तलवारें चली होंगी, तो अल्टीमेटली कई सारे लोगों की जो है जान उसमें चली गई। अब जो जिंदा बचे ट्रैवलर, जिसमें इब्न बतूता भी शामिल थे, इनको बहुत ज्यादा चोटें वगैरह लग गई और सीवियरली जो है ये वुंडेड थे, काफी ज्यादा चोटें वगैरह लगी। अब जैसे तैसे लुटे लुटाए, मार वार खाए हुए, अब काफी सारा जो है सारी चीजों को बर्दाश्त करने के बाद में दिल्ली पहुंचे। तो दोस्तों ये समझ में आता है कि ट्रैवलिंग उस वक्त में कितना ज्यादा मुश्किल काम हुआ करता था। अब ये फोटोग्राफ भी जो है बना के बताया गया है कि इस तरीके से अब रास्ते में ये लोग जा रहे हैं, कहीं पर इन्होंने अपना डेरा डाला होगा, रुक कर अब खाना वगैरह खा के बैठे हुए हैं, रात को आग जला के चारों तरफ लोग जाग रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि सो जाएं और आपके जो रॉबर्स हैं या फिर जो चोर उचक्के हैं वो हमला कर दें और फिर उसके बाद नाटक हो जाए। तो इस तरह से जाग रहे हैं, रात्रि जागरण कर रहे हैं, सारी चीजें हैं, कैंप फायर जला के बैठे हुए हैं। इस तरीके से जो है यात्राएं वगैरह की जाती हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद में आता है द एंजॉयमेंट ऑफ क्यूरियोसिटीज़। अब जैसे कि अपन लोगों ने देखा कि इब्न बतूता जो था वो बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता था, एक से दूसरी जगह लगातार मूव कर रहा है और सारी चीज़ें हैं, तो हम लोग कह सकते हैं कि Ibn Battuta was an inveterate traveller, यानी कि रुकता ही नहीं था, लगातार जो है ये ट्रैवल ट्रैवल किए जा रहा था, कई सालों से एक से दूसरी जगह ये मूव कर रहा था। कई साल इसने जो है ट्रैवलिंग में बिता दिए। कहाँ कहाँ पे ये गया था? नॉर्थ अफ्रीका हो गया, वेस्ट एशिया हो गया, सेंट्रल एशिया के पार्ट हो गए, कई लोग ये तक बोलते हैं कि शायद रशिया तक ये होकर आ गया था, इंडियन सब कॉन्टिनेंट हो गया, चाइना हो गया, काफ़ी सारी जगहों पर ये मूव किया और अल्टीमेटली फिर सब हो हा के फाइनली ये मोरक्को अपना जो नेटिव लैंड थी अपने घर लौट गया। अब जब ये वापस मोरक्को लौट कर गया था तो फिर वहां का जो लोकल रूलर था उसने इंस्ट्रक्शंस इशू किए थे कि भाई इब्न बतूता जहां जहां घूम कर आया है और वहां की जो जो कहानियां ये सुनाता है इन सबको रिकॉर्ड किया जाए और इसका जो है एक इसका एक हिसाब किताब रखा जाए, इसको बाकायदा क्रमबद्ध और कटिबद्ध करके रखा जाए। तो इसकी ये जितनी भी आपकी कहानियां हैं वो बाकी सारी चीज़ों की आपने रिकॉर्डिंग करनी है। चले अब इसमें से फिर कई सारी चीज़ें अपने को पता चलती हैं, उनको फिर ब्लॉक्स वगैरह में डिस्क्राइब किया गया एनसीईआरटी में, तो उनको अब हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। पहला जो ब्लॉक है वो है education and entertainment. This is what Ibn Juzai who was deputed to write what Ibn Battuta dictated said in his introduction. यानी कि ये जो बंदा है इब्न जुज़ै या इब्न जुजाई, इसको इंस्ट्रक्शन दिए गए थे, जो लोकल रूलर था मोरक्को का, उसने इसको बोला था कि इब्न बतूता जो भी बातें बताता जाए, जो भी अपना यात्रा वृत्तांत सुना है, उसको तुम्हें रिकॉर्ड करना है। तो इसने अपना जो इंट्रोडक्शन है उसमें क्या लिखा है उसके बारे में अपन लोग बातचीत करेंगे। The gracious direction was transmitted by the ruler that he Ibn Battuta should dictate an account of the cities which he had seen in his travel. यानी कि आपका जो लोकल रूलर था उसने ये डायरेक्शन दिया था कि भैया इब्न बतूता जहां जहां पे घूमा है उन सारी सिटीज वगैरह के बारे में वो अपना यात्रा वृत्तांत बताएगा और आपने क्या करना है उस सबको रिकॉर्ड करना है, ठीक है जी। And of the interesting events which had clung to his memory, और इस बीच में जो भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग इवेंट्स उसके साथ में हुए हैं, जितने भी उसको याद हैं, वो सारे के सारे आपको रिकॉर्ड करने हैं। And that he should speak of those whom he whom he had met, of the rulers of countries, of their distinguished men of learning and their pious saints. इसके अलावा भी ये जहां जहां पे गया वहां पे जिन जिन कंट्रीज में ये मूव किया, वहां के जिन जिन रूलर से ये मिला है उसके बारे में आपने नोट करना है। उन रूलर्स के साथ में जो डिस्टिंग्विश्ड लोग थे लर्निंग के, यानी कि पढ़े लिखे जो लोग थे और बाकी सारे जो आपका कला वाला जानने वाले लोग थे या जो इंटरेस्टिंग किस्म के लोग आपको मिले थे उसके बारे में आपको लिखना है। एंड देयर पायस सेंट्स, और उनके जो पवित्र आपके जो ऋषि मुनि हैं या फिर जो आपके संत वगैरह हैं उनके बारे में आप लोगों ने जो आ, काफी जो भी बातचीत ये बताएगा उसको आपको लिखना है। Accordingly he dictated upon these subjects a narrative which gave entertainment to the mind and delight to the ears and the eyes. Accordingly फिर इब्न बतूता ने जब इन सारी बातों को बताना शुरू किया और इन सारे सब्जेक्ट्स के ऊपर हमको अल्टीमेटली लिखवाना शुरू किया, तो जो बातें उसने बताई, जो नैरेटिव उसने दिया, उससे मन को बहुत एंटरटेनमेंट मिला, बहुत आपका मनोरंजन मिला, साथ ही साथ आपके आंखों को और आपके जो आ, का, आपके जो कान है, कानों को और आपकी जो आंखें हैं उनको एक डिलाइट मिली, उनको सुनकर ये सारी बातें बहुत मजा आया, बहुत सुख मिला, बहुत खुशी मिली। With a variety of curious particulars by the exposition of which he gave edification of marvelous things by referring to which he aroused interest. अब अल्टीमेटली इनका जो तरीका था बातचीत करने का, उससे भी ये होता था कि जो चीजें हैं उसके बारे में एक बहुत शानदार तरीके से ये इंटरेस्ट जगा देते थे और आपके अंदर क्यूरियोसिटी जाग जाती थी और ज्यादा जानने की, और ज्यादा आपको इसके बारे में पता हो, इंटरेस्ट वगैरह जागे, इन सारी चीजों के बारे में आपको कुल मिला के क्यूरियोसिटी जाग जाती थी। तो इससे अपने को एक बात समझ में आती है कि जब इन सारी बातों को क्रमबद्ध किया गया था इब्न बतूता की जो भी नैरेटिव वगैरह है उसको जो भी उसने बातचीत बताई, लिखने वालों को भी मजा आ रहा था, सुनने वालों को भी मजा आ रहा था, और उसके बाद पढ़ के पढ़ने वालों को भी मजा आया, सुनाने वालों को भी मजा आया। तो एक कुल मिला के एक बहुत इंटरेस्टिंग और एक बहुत नॉलेजेबल अकाउंट बनकर तैयार हुआ। और इसी के नताइज में इब्न बतूता को जो है इतनी इंपॉर्टेंस दी जाती है मोरक्को में या बाकी सारी जगहों पे। ऐसे वक्त में इतनी ज्यादा ट्रैवलिंग की डेयरिंग दिखाने के लिए इब्न बतूता को याद रखा जाता है। चले इसी में आगे बढ़ते हैं।
In the footstep of Ibn Battuta, फिर वही होता है, खरबूजे को खरबूजा, खरबूजा जो है खरबूजे को देखकर रंग बदलता है, वो कहावत जो है वो इब्न बतूता के ऊपर लागू होती है। जब एक बार इब्न बतूता ने इतना शानदार जो है ट्रैवल मेमोयर लिख दिया, जब उसने इस तरीके के डिस्क्रिप्शंस लिख दिए कि भाई यहाँ गया, ये देखा, ऐसे लोग हैं, यहाँ पे ये है, वहाँ पे वो है, और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बातें जो सारी की सारी बातें यहाँ पर रिकॉर्ड की गई हैं। अब ये जब कहानियां लोगों को सुनाई गई, ये जब मेमोयर्स लोगों को पढ़ने के लिए मिले, तो इसने फिर किया ये कि चौदह सौ से लेकर अठारह सौ के बीच में आने वाले जो चार सौ साल थे, इन चार शताब्दियों में या इन चार सौ सालों में इस, आ, कई सारे लोगों के मन में इब्न बतूता ने जो है अलग-अलग जगहों पर जाने की क्यूरियोसिटी को पैदा किया, और इसी के नतीजे में जो विजिटर्स वगैरह थे इंडिया, कई सारे विजिटर्स वगैरह जो थे इस बीच में आए और उन्होंने कई सारे ट्रैवलॉग्स वगैरह लिखे, यानी मगर ये ट्रैवलॉग्स वगैरह आपको पर्शियन में देखने के लिए मिलते हैं। तो in the centuries between 1400 and 1800, uh, visitors to India wrote a number of travelogues in Persian. तो यहाँ पर अब काफी सारे जो इब्न बतूता के बाद में आपके लोग आए हैं उन्होंने भी ट्रैवलॉग्स को लिखा, उन्होंने अपने यात्रा वृत्तांत लिखे, मगर यहाँ पर एक फर्क आ जाता है। अल बरूनी और इब्न बतूता ने जो किताबें लिखी हैं वो अरेबिक में लिखी गई हैं, यहाँ पर जो किताबें लिखी जा रही हैं या फिर जो ट्रैवलॉग्स लिखे जा रहे हैं वो पर्शियन में लिखे जा रहे हैं। At the same time Indian visitors to central India, Iran and the Ottoman Empire also sometimes wrote about their experience. अब ऐसा भी नहीं था कि लोग सिर्फ हिंदुस्तान ही आते थे, हिंदुस्तान के लोग भी जो हैं बाहर गए, तो इंडियंस वगैरह भी जो हैं सेंट्रल एशिया या मध्य एशिया गए, ईरान गए, ऑटोमन एम्पायर गए, तो जब ये लोग वहां पर जाते थे तो ये लोग भी अपने एक्सपीरियंसेस वगैरह के बारे में फिर लिखते थे। These writers followed uh, in their foot, uh, in their footsteps of Al-Biruni and Ibn Battuta and had sometimes uh, uh, and had sometimes read their earlier authors. अब ये जो राइटर्स वगैरह थे जब ये अपने यात्रा वृत्तांत वगैरह लिखते तो लिखते थे तो लगभग लगभग ये उसी तरीके से लिखा करते थे या लगभग उसी स्टाइल को कॉपी किया करते थे जिस स्टाइल में अल बरूनी ने अपनी किताबें लिखी थी या फिर इब्न बतूता ने अपने जो है मेमोयर्स वगैरह को लिखे थे। कई बार ये भी होता था कि इनको और इनके पहले के जो ऑथर्स वगैरह थे उनको ये लोग पढ़ लेते थे और उसके बाद में अपना यात्रा वृत्तांत वगैरह जो है लिखना शुरू करते थे। चलें आगे देखते हैं। Among the best known of these writers were Abdul, Abdul Razak Samarkandi, who visited South India in 1440s. इनका जिक्र अब जब हम लोग पढ़ रहे थे विजयनगर एम्पायर तब भी आया था कि पर्शियन एम्बेसडर के तौर पर विजयनगर सिटी आए थे और इन्होंने काफी डिटेल में जो है उसके बारे में बातचीत करी थी, तो उन्हीं का जिक्र यहाँ पे फिर आया है। Among the best known of these writers, जो जितने भी राइटर्स वगैरह को हम जानते हैं उनमें एक राइटर हुआ करते थे जिनका नाम यानी कि चौदह सौ से अठारह सौ के बीच में जो राइटर्स वगैरह आए उसमें जिन जिन लोगों ने अपने यात्रा वृत्तांत लिखे इंडिया के बारे में, उसमें से जो सबसे ज्यादा जाने माने राइटर हैं उनका नाम है अब्दुल रजाक समरकंदी। ये साउथ इंडिया आए थे 1440 के आसपास में। महमूद वली बल्की ये जो हैं 1620s के टाइम पीरियड में आए थे। इसके साथ साथ शेख अली हाजिन जो है वो नॉर्थ इंडिया में आए थे 1740 में। Some of these authors were fascinated by India and one of them Mahmud Balkhi even became a sort of sanyasi for a time. अब जब ये राइटर, ये जो आपके ट्रैवलर्स वगैरह इंडिया आया करते थे तो इसमें से कई सारे जो है हिंदुस्तान को लेके बहुत ज्यादा फैसिनेटेड थे, क्योंकि ये लोग जिन इलाकों से आ रहे थे वहां पे एक तरीके की रेगिस्तानी सभ्यता थी, उस तरीके का जो है डाइवर्सिटी आपको कल्चर में उतनी ज्यादा देखने को नहीं मिलती थी, एक ही लैंग्वेज है, एक ही रिलीजन है और एक ही तरह के लोग हैं। मगर जब ये हिंदुस्तान आएंगे तो क्योंकि पचासों तरीके की लैंग्वेज है, दस तरीके के कल्चर चल रहे हैं, पचास तरीके के खाने बनाए जा रहे हैं, इतना मतलब आपको डाइवर्सिटी वगैरह कहीं पे देखने को नहीं मिलेगी। सौ सौ, डेढ़ डेढ़ सौ, दो दो सौ कोस पर जो है आपकी यात्रा, आपके जो लैंग्वेज है और कल्चर है और बाकी सारे कस्टम्स हैं वो बदल रहे हैं। तो कई सारे आपके जो यात्री आए थे ये लोग इंडिया को लेकर बहुत ज्यादा फैसिनेटेड थे। इनमें से एक का नाम जो है वो था महमूद बल्खी। इसकी तो ये स्थिति हो गई थी, ये कुछ वक्त तक के लिए एक सन्यासी बन गया था। हिंदुस्तान में जो आपका मिस्टिसिज्म है उससे इतना प्रभावित हुआ कि कुछ वक्त के लिए ये सन्यासी ही बन गया। तो ये तो कुछ आपके राइटर्स की कैटेगरी हो गई। इसके अलावा कुछ राइटर्स ऐसे थे जिनमें से एक था हाजन। ये हिंदुस्तान आए और उससे ना सिर्फ डिसअपॉइंट हुए मगर कई बार ये लोग डिसगस्टेड भी हो जाते थे इंडिया से, यानी कि सुना कुछ और था, आकर जब देखा तो उस तरीके की चीजें मिली नहीं, तो आपके मन में एक डिसअपॉइंटमेंट आ गया, एक डिसगस्ट की फीलिंग आ गई। और ये डिसगस्ट की फीलिंग जो है कई बार ये अपना एक्सप्रेस भी करते थे। ये लोग एक्सपेक्ट ये करते थे कि हिंदुस्तान आएंगे तो उनको एक रेड कारपेट ट्रीटमेंट मिलेगा। अब कई बार ये रेड कारपेट ट्रीटमेंट आपको दिया नहीं जा रहा है, आपको लोग एकदम पलकों पर नहीं बैठा रहे हैं, तो उसके कारण भी कई बार ये लोग इरिटेट हो जाते थे। Most of them saw India as a land of wonders. कुछ लोग हैं आप जो हिंदुस्तान के बारे में अच्छा नहीं भी लिखे हैं, डिसगस्ट भी हुए थे, डिसअपॉइंट भी हुए थे, सारी चीजें, मगर आप ओवरऑल देखोगे तो जितने लोग हिंदुस्तान आए, जिन्होंने हिंदुस्तान को घूमा, इसके बारे में बातचीत करी, उन सब की अगर बात की जाए तो वो हिंदुस्तान को एक लैंड ऑफ वंडर्स के तौर पर देखते थे, क्योंकि इतनी डाइवर्सिटी आपको दुनिया जहां में किसी और जगह पे देखने के लिए नहीं मिलेगी। खासतौर पे उन रेगिस्तानी इलाकों से जो रेगिस्तान का कल्चर जहां पे था, जहां से ये लोग उठकर आते थे, उस, उन जगहों में क्योंकि एक तरीके की आप कह सकते हो मोनोटोनसिटी थी, एक तरीके का एक ही कल्चर, एक ही तरीके की जबान और बाकी सारी चीजें थी, वहां उतनी डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती नहीं थी। उसकी अपेक्षा अगर आप यहां देखोगे हिंदुस्तान में, क्योंकि गजब की डाइवर्सिटी है, तो इसलिए ये लोग कई बार इंडिया को लैंड ऑफ वंडर्स के तौर पर भी जो है डिस्क्राइब किया करते थे और अजूबों का देश जो है माना करते थे। अपने आप में एक अजूबा जो है, इस तरीके का देश नहीं हो सकता, इस तरीके से जो है इन्होंने इंडिया को डिस्क्राइब किया है। चलें आगे बढ़ते हैं। So with this we come to the end of today's session. आज का जो सेशन था इसमें हम लोगों ने हिस्ट्री class 12th, हमारी उसकी जो दूसरी किताब है उसका जो पहला चैप्टर है, या यूँ बोलूँ कि थीम नंबर जो फाइव है, उसमें इब्न बतूता और उसकी जो रिहाला है उसके बारे में बातचीत करी है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा सेशन रहेगा उसमें जो तीसरे ट्रैवलर हैं फ्रांकोइस बर्नियर, उनके बारे में हम लोगों ने बातचीत करनी है। तो आज का जो सेशन है वो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आज के सेशन में हम लोगों ने ये देखा कि इब्न बतूता कौन था, उसने किस तरीके से जो है ट्रैवल वगैरह किया, कहाँ कहाँ पे वो गया, हिंदुस्तान और बाकी सारी जगहों पर वो आया, उसकी यात्रा वृत्तांत में क्या था, ये सारी बातचीत हम लोगों ने कर कर ख़त्म करी है। समाप्त करने के पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आप लोग Magnet Brains की हमारी वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर आपको क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक सारा का सारा जो एजुकेशन है exclusively free of cost provide कराया जाएगा। मत, आ, मतलब फिर वही बात आ जाती है कि आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ेगा, कोई फीस नहीं देना पड़ेगी। जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो सारा का सारा कंटेंट एकदम ऑर्डर्ड फैशन में यहाँ पर अरेंज्ड है। जो भी क्लास का आप पढ़ना चाहते हैं, जो भी मीडियम का आप पढ़ना चाहते हैं, आप उस पर क्लिक करिए। जैसे आपने class 12th पर क्लिक किया तो फिर आपको उसका सारा का सारा जो कंटेंट है, सारे सब्जेक्ट, सारे चैप्टर्स वगैरह उसके मिल जाएंगे। अब जैसे यहाँ पे साइंस के सब्जेक्ट खुल जाएंगे, उसके बाद नीचे में आपको ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट खुल जाएंगे। अब जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हो, लेट से आपने History पे क्लिक किया तो History पे अगर आप जैसे ही क्लिक करोगे class 12th की, तो उसके बाद में History class 12th का सब्जेक्ट सिलेबस का ओवरव्यू और लाइन से उसके बाद में जो भी चैप्टर्स हैं सीक्वेंस में आपको अरेंज मिल जाएंगे। जैसे पहला चैप्टर है, पहली जो थीम है उसमें नौ लेक्चर्स हैं, दूसरी थीम में जो है चार लेक्चर्स हैं या पांच लेक्चर्स हैं, इस तरह से आपको पता चल जाएगा। और आप इन चैप्टर्स को फिर शुरू कर सकते हैं, इन पर क्लिक कर कर आप उनको फिर जितना चाहें तब तक पढ़ सकते हैं, जितना चाहें उतना नॉलेज आप गेन कर सकते हैं। डिटेल में आप अपना एक्सपर्टीज जो है इन सब्जेक्ट्स वगैरह पे बना सकते हैं। सब सारे के सारे लेक्चर्स को इस तरह से शूट किया गया है कि आपको किसी तरीके का कोई इशूज़ नहीं आएगा। आता है तो फिर आप उसके लिए डाउट सॉल्विंग के लिए भी हमसे जुड़ सकते हैं, उसमें आपके डाउट्स वगैरह को भी क्लियर करवाया जाएगा। बट इंश्योरिटी दी जाएगी आपको कि आपका सब्जेक्ट पूरी तरह से तैयार हो जाए। You may splinter and blunter it well and you may be prepared with it up to such an extent that not only you may perform excellently well in your examinations of class 12th or whatever class you are preparing for, but along with that you may also perform well in the competitive examination where this knowledge is going to come handy and as well will uh, uh, come handy to you as well as it is going to be helpful to you. So yes, on this note I would be uh, calling it the day. यहीं पर हम लोग अपनी बातचीत को ख़त्म करते हैं। तो इस वेबसाइट पर जाके जितना हो सके इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव का, इस मुहिम का फ़ायदा उठाइए और मैक्सिमम लोगों को जो है आप बताइए कि आप, आप लोग भी भाई इसका जितना हो सके उतना ज़्यादा बेनिफिट लें। तो इसी नोट पे आज का सेशन अपन लोग ख़त्म करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जिसमें हम लोग यहीं से अपनी बातचीत का जो सिलसिला है उसे आगे बढ़ाएंगे। अपना तब तक के लिए बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत पॉजिटिव रहिए, खुश रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए, मेहनत करते रहिए एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहिए Magnet Brains के साथ। Thank you, जय हिंद।